मुंबई से सटे पालघर जिले के बेटेगांव ग्राम पंचायत अंतर्गत रेस्पॉन्सिव कंपनी में लगी भीषण आग। आग के बाद धमाके। कंपनी के गोडाउन में लगी थी आग। बताया जा रहा है कि आग सवेरे सवेरे लगी और कंपनी के गोदाम को पूरे चपेट में ले लिया। जैसे ही खबर तारापुर अग्निशमन दल को मिली, तारापुर अग्निशमन दल के जवानों ने मोर्चा संभालते हुए कंपनी पहुँच गए। यह कंपनी बेटेगांव महागांव रोड पर स्थित है, जहाँ पर यह कंपनी में आग लगी थी। आग सवेरे सवेरे इतनी भीषण थी कि देखते ही देखते पूरा आसमान रंग में बदल गया। आप देख सकते हैं कि किस तरह से गुब्बारे पूरे धुएँ के यहाँ दिखाई दे रहे हैं। पूरा क्षेत्र धुएंदार हो गया था। बताया जा रहा है कि कंपनी में सुरक्षा के अभाव थे, क्योंकि औद्योगिक सुरक्षा नियमों का यहाँ पर कोई पालन नहीं हो रहा था और यहाँ पर ना ही इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर ने कोई विजिट की थी। इंस्पेक्टर ने अगर विजिट की होती तो यहाँ पर इस तरह का कोई धमाका नहीं होता। यह कंपनी पहले कृष्णा विनाइल के नाम से जानी जाती थी, लेकिन अब इसे नाम बदलकर रिस्पॉन्सिव नाम कर दिया गया है और इसका मैनेजमेंट भी चेंज हो गया है। यहाँ पर कंपनी में देखें तो सुरक्षा के कई अभाव हैं। औद्योगिक सुरक्षा के नाम पे यहाँ पर कंपनी में परिपूर्ण सुरक्षा नहीं देखी जा रही है। यहाँ पर जो कामगार काम करते हैं उनमें भी कई तरह की कमियाँ हैं, लेकिन यहाँ पर अब तक कोई भी अधिकारी सामने आकर बताने को ये तैयार नहीं है कि आग का क्या कारण है। अभी तक यहाँ पर जो आग लगी थी इतनी धुएंदार थी कि छः से सात किलोमीटर परिसर से इसका धुआँ दिखाई दे रहा था। आप देख सकते हैं किस तरह से गुब्बारे हैं और यहाँ पे इसमें विस्फोट भी हो रहे हैं। अब यह बड़ा सवाल है कि आग लगी या किसी ने लगाई है, ये जांच का विषय है और जांच के विषय में ही पता चल पाएगा कि हकीकत क्या है। हकीकत सामने तो तब आएगी जब यहाँ पर आला अधिकारी, औद्योगिक सुरक्षा और स्वास्थ्य के अधिकारी, यहाँ पर महाराष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण मंडल के अधिकारी, यहाँ पे फैक्ट्री इंस्पेक्टर और यहाँ पे अन्य विभाग के अधिकारी जैसे कि बिजली विभाग के जो अधिकारी हैं वो आकर जांच पड़ताल करेंगे। देखना यह होगा कि यहाँ पर यह आग का क्या कारण था कि इतने बड़े पैमाने पर आग लगी। दोपहर बाद जब हमारा संपर्क रिस्पॉन्सिव कंपनी के plant in charge R K Patel से हुआ तो उन्होंने बताया कि कंपनी में आग लगने का कारण अब तक पता नहीं चल पाया है। वहाँ पर फैक्ट्री इंस्पेक्टर आकर बैठे हैं, पुलिस अधिकारी आकर बैठे हैं, अग्निशमन दल के जवान बैठे हैं और वहाँ पर जांच चल रही है। अब देखना यह होगा कि बिजली विभाग के अधिकारी कब आए थे और फाइनल इंस्पेक्शन कब हुआ था। इस बात को पूछने पर उन्हें नहीं पता कि बिजली विभाग का लास्ट इंस्पेक्शन कब किया गया था। आर के पटेल जी ने स्पष्ट बताया कि बिजली विभाग का फाइनल इंस्पेक्शन उनकी कंपनी में कब हुआ था, इसकी उन्हें कोई जानकारी नहीं है। इसी को लेके अब मामला भ्रम में है कि आग लगने का कारण बिजली विभाग का है या फिर किसी ने आग लगाई है।
देखना यह होगा कि आग की शोले जो है इतने भयंकर हैं कि आप देख सकते हैं कि उसमें ऐसा लग रहा है जैसे विस्फोट भी हो रहा है। कंपनी में जब ये पूछा गया कि इसमें कोई जनहित हानि या किसी इंसान को कुछ खरोच भी आई है क्या, तो उन्होंने बताया कि कंपनी में किसी भी व्यक्ति को कोई नुकसान नहीं हुआ है और ना ही कंपनी में किसी की जान गई है। देखते रहें JB News.